स्कार, कैसे हैं आप सब, आशा है आप सब स्वस्थ होंगे, घर पर रहिए, स्वस्थ रहिए, take care of yourself, okay students, अभी जैसे मैंने आपको words पढ़ने सिखाए, शब्द पढ़ने सिखाए हैं, जैसे खीरा, नाशपाती, सीटी, दिपावली, हमने अभी शब्द पढ़े हैं न, सरकार तरकारी, ये words पढ़े हैं न, इसी तरह से, ये मात्रा से संबंदित, वाक्यों का भी पेज है, वाक्यों का भी पढ़ेंगे, कि वाक्यों को कैसे पढ़ना है हमने, तो सबसे पहला जो पैराग्राफ दिया गया है, वो है दिपावली के बारे में, बच्चों जैसे कि आप प्लंतों लो है तो झांते हों कंधे में, से गया आप पहने हैं। तो मुझ का जे कुछ ने से अने कपड़े पहने हैं, नइनी चीजे ले के आते हैं, पताहें के अधे हैं, जीने ले के आते हैं। chunk neighbors, 沒有ák कopt द्राती हैं डिपावली का बहा है। दिपावली के क्यों कंधे है दीपावली का दिन था बेटा जब मैंने sentence बोला उसके बाद पूर्णी राम आ गया मतलब हम यहां पे दुखते हैं, pause है यहां पे दीपावली का दिन था अब नेक्ट sentence क्या है? नानी मामी घर आई थी फिर पूर्णी राम आ गया अब नेक्ट sentence मामी नीली सारी पहन कर आई थी रानी खीरा पपीता लीची वो ककड़ी लाई दीदी दीपक जला रही थी फिर पोज आ गया उन दी राम आ गया अर्दीता की सखी पटाखा चला रही थी तो ये सब जो वर्णन किया गया है इसमें दीपावली के बारे में बताया गया है देखो पिक्चर में भी बेटा सब कुछ बताया गया है अब जो नीचे है वो तितली रानी के बारे में बटरफ्लाई के बारे में बताया गया है जैसे कि आपको बता है बटरफ्लाई कितनी सुन्दर लगती है सबको सबका मन मुह लेती है इसमें तितली रानी के बारे में बताया गया है तितली रानी रस पीकर फिर पीती पानी देखो तितली क्या पीरी है रस पीकर फिर क्या पीरी है पानी इधर उधर वह उड़ती रहती डाल डाल पर फिरती रहती नीली पीली आती तितली रैसे तो कई कलर्स्की होती है इसमें खास बोला है नीली पीली आती तितली महारानी कहलाती तितली को क्या उन्होंने एक टाइटल दे दिया है महारानी का नीली पीली आती तितली महारानी कहलाती तितली धन्यवाद